हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Nice Electronics यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है अजीत कुमार। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा एक छोटी सी ट्रिक, मात्र एक छोटी सी ट्रिक बताऊंगा, उससे आप बिल्कुल आसान तरीके से किसी भी सेटेलाइट का आप लोग सिग्नल बढ़ा सकते हैं। सही सुने हैं आप, डी डी फ्री और या एयरटेल कोई भी सेटेलाइट हो, आप उसे बहुत ही आसानी से सिग्नल सेट करेंगे और उसका सिग्नल इंक्रीज कर सकते हैं।
या dish free dish हो।
तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिए। आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो Subscribe वाला बटन दबा दें और उसके बगल में एक बेल आइकन घंटी भी नज़र आएगी दोस्तों, उसको भी दबा दें ताकि ऐसा ही लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप लोग देख सकें। तो चलिए आपको दिखाते हैं वो एक छोटी सी ट्रिक, मात्र एक छोटी सी ट्रिक दोस्तों, उस ट्रिक से बहुत ही आसानी से सिग्नल को बढ़ा सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स हमारा जो छतरी है देख सकते हैं यहाँ पे लगा हुआ है और हमारा एल एन बी पोजीशन कुछ ऐसा आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों ये स्क्रू एंगल दोस्तों गलत है, देख सकते हैं। ये इसी के कारण दोस्तों जो कि हमारा सिग्नल है वो प्रॉपर तरीके से नहीं आता है और मेरा आधा चैनल चलता है और आधा चैनल नहीं चलता है। इसी के माध्यम से दोस्तों ये ख़राब हो जाता है, इसका स्क्रू एंगल इधर उधर हो जाता है तो आपका आधा चैनल चलेगा और आधा चैनल नहीं चलेगा। तो वीडियो को एंड तक देखिए कैसे इसको सुधार करना है, आपको पूरी जानकारियाँ मिलती रहेगी। तो यहाँ पे देखिए सभी एल एन बी में कुछ आपको ऐसा देखने को मिल जाएगा, देख सकते हैं जीरो और माइनस पच्चीस और माइनस पचास दोस्तों यहाँ पे, और माइनस पचहत्तर यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। देख सकते हैं जितना एल एन बी आता है उस सभी पे यहाँ पे लिखा हुआ रहता है और ये एल एन बी जो क्लैंप होता है इस पे एक जीरो का निशान दिया हुआ रहता है। देख सकते हैं जैसे हम इस वीडियो में दिखा रहे हैं सेम टू सेम हर एल एन बी में, और ये कैप जो आता है एल एन बी कैप उसमें ये दिया हुआ रहता है। तो चलिए, और इससे आपका सिग्नल भी बढ़ जाएगा। तो चलिए आपको दिखाते हैं कि कैसे, तो देखिए कैसे करना है इसको। तो यहाँ पे कभी भी माइनस पच्चीस दोस्तों यहाँ पे माइनस पच्चीस लिखा हुआ है, तो आपका जो डी डी फ्री dish का स्क्रू एंगल होता है ये माइनस पच्चीस होता है। देख सकते हैं यहाँ पे माइनस पच्चीस लिखा हुआ है। तो आपको क्या करना है, ये जीरो और माइनस पच्चीस ये दोनों सेम टू सेम रहना चाहिए। तो ऐसे पकड़कर ऐसे इसको घुमा देना है। देख सकते हैं अब आपको यहाँ पे माइनस पच्चीस नज़र आ रहा है और यहाँ पे जीरो, देख सकते हैं। अब आप सिग्नल सेट करेंगे तो बहुत ही आसानी से सिग्नल सेट हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स देख सकते हैं कुछ ऐसा आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, थोड़ा सा तिरछा। तो ऐसे ही करके बहुत ही आसानी से किसी भी सेटेलाइट हो, एयरटेल, डी डी फ्री डिश, सबका स्क्रू एंगल अलग अलग होता है दोस्तों। तो आप पहले स्क्रू एंगल सही कर लीजिए, उसके बाद आप अपना सिग्नल मिलाइए। हंड्रेड परसेंट दोस्तों आपका जो सिग्नल है वो बढ़ जाएगा और आपका जो आधा चैनल चलता था वो भी ठीक हो जाएगा। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको ये वाली वीडियो पसंद आ गई होगी। तो अपने दोस्तों के पास शेयर करें और लाइक करें, और आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब वाला बटन दबा दें और सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि भविष्य में कभी भी डिश ख़राब हो तो आपको वीडियो देखकर कुछ सीखने को मिल जाएगा। और अपना कुछ कमेंट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।